हेलो गाइस, फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। Redmi Note 5 Pro के लिए लेटेस्ट बिल्ड Stable Android 10 का अपडेट आ चुका है हल्स रोम का। तो अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को SBSCRIBE कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं इसकी होम स्क्रीन का सेटअप की। तो आप देख सकते हो इसको इंस्टॉल किया था मैंने, कुछ भी कस्टमाइज नहीं किया था। फर्स्ट लुक आपको इस तरह से डिस्प्ले का देखने को मिल जाता है और नीचे आपको यहाँ पे गूगल सर्च बार का ऑप्शन भी देखने को मिलता है और एंड्रॉयड 10 का इसमें आपको गैसेस बार भी देखने को मिल जाता है, जो आप इसको स्वाइप अप स्वाइप राइट इसका करके यूज कर सकते हो। इसमें मैं आपको ऐप ड्रॉअर वगैरह दिखाऊं तो आप देख सकते हो इसमें छोटा सा मुझे बक्स लग रहा है, क्योंकि यार ये देख सकते हो एग्री करने का इसमें ऑप्शन आ ही नहीं रहा है। जैसे मैं इसको मूव कर रहा हूँ तो ये वापस स्टॉप हो जा रहा है, ठीक है। तो आप देख सकते हो आपके सामने। तो एक तो इसमें ये बक्स मैंने देखा है, कल भी बहुत ट्राई की थी इसकी, लेकिन ये मुझे क्लियर नहीं हुआ। एग्री कर रहा हूँ, उसके बाद में भी देख सकते हो आप इस तरह से वापस इसको मैं स्वाइप अप कर रहा हूँ, वापस जा रहा है। तो एक तो इसमें ये बक्स है ऐप वॉलेट का, ठीक है। उसके बाद में अपन बात करते हैं, इसमें आपको मैं कंट्रोल सेंटर वगैरह दिखा लेता हूँ कि इसमें आपको कंट्रोल सेंटर किस तरह का देखने को मिल जाता है। तो आप देख सकते हो कंट्रोल सेंटर की यूआई आपको इसमें इस तरह से देखने को मिल जाता है। इसमें यार मीडिया बार जो म्यूजिक का नया कंट्रोल सेंटर आता है आपको देखने को मिल जाता है, जो हर 12.5, 12.6 के अपडेट में देखने को मिल रहा है, लेकिन स्टेबल बिल्ड में से इन्होंने इसको रिमूव कर लिया। और नीचे चलते हैं तो आपको एनएफसी वगैरह का इसमें सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। आपको यहाँ पे इसमें डार्क मोड का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो आप इजीली यहाँ से डार्क मोड इनेबल कर सकते हो। जैसे मैं आपको दिखा लेता हूँ कि डार्क मोड इनेबल हो चुका है, ठीक है। तो इसमें अगर वॉलपेपर को भी आप डार्क मोड में करना चाहते हो तो इसमें एक अलग सिस्टम आता है, वो आपको थीम ऐप्स के अंदर देखने को मिल जाता है। तो अभी आपको मैं दिखा लेता हूँ इसकी सेटिंग वगैरह में ले जाके आपको इसमें क्या-क्या कुछ नया देखने को मिला है। तो सबसे पहले आपको वॉल्यूम वगैरह की बात कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो वॉल्यूम वगैरह पूरा इसमें एकदम नया है। तो वॉल्यूम पैनल आपको इसमें इस तरह से आप रिबूट या पावर ऑफ का आपको सिस्टम इसमें इस तरह का देखने को मिल जाता है। उसके बाद में वॉल्यूम वगैरह बटन की बात कर लेता हूँ, तो मैं आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ बटन वगैरह। तो आप देख सकते हो जो स्टेबल अपडेट में देखने को मिलता है वही आपको इस रोम में देखने को मिल जाता है। इसमें कुछ भी कोई चेंज वगैरह नहीं किया गया। इसकी सेटिंग में अपन चलते हैं, अब आपको दिखाते हैं इसमें आपको फीचर्स वगैरह इसमें क्या-क्या नया ऐड किया गया है या नहीं किया गया। तो सबसे पहले मैं आपको डिवाइस के वर्जन में जाकर दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो Xiaomi View stable है, ऑल, ऑल स्पेक्स में चलते हैं। आपको यहाँ पर सिक्योरिटी अपडेट दसवें महीने का देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी पैच यार ज़्यादा आपको मतलब पुराना तो नहीं मिलता है, तो आप देख सकते हो इसमें आपको दसवें महीने का मिल जाता है, जो अच्छी बात है। और स्टेबल रोम में यार मतलब इतना जल्दी ये नहीं देते, फिर भी इसमें इन्होंने दिया है। तो आपको मैं इसमें कर्नल की बात करूँ तो आप देख सकते हो डैगल का वी ट्वेल्व का इसमें आपको कर्नल देखने को मिलता है, जो बहुत दमदार है। इसमें आपकी बैटरी बैकअप वगैरह बहुत अच्छा सा आपको इसमें देखने को मिल जाता है। उसके बाद में मैं आपको फीचर्स इसमें दिखा लेता हूँ क्या क्या इसमें आपको फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो आप नीचे जाओगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे सिक्योरिटी ऐप्स का सिक्योरिटी का दे रखा है, उसके बाद नेटवर्क वगैरह, वाईफाई, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी इसमें दे रखा है और यहाँ पे आपको वॉलपेपर का ऑप्शन मिल जाता है। तो वॉलपेपर के ऑप्शन में मैं आपको ले जाकर दिखा लेता हूँ क्योंकि इसमें आपको सुपर वॉलपेपर का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो ये एक अच्छी बात है, इसमें आपको बहुत सारे सुपर वॉलपेपर सपोर्ट देखने को मिल जाता है। मोर के ऊपर जाओगे तो आप देख सकते हो इसमें आपको फाइव टाइप के सुपर वॉलपेपर का सपोर्ट इसमें आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद में आपको इसमें फ्री इंस्टॉल वॉलपेपर भी बहुत सारे देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप देख सकते हो लाइब्रेरी के अंदर जाओगे आप यहाँ पे ऑनलाइन भी कर सकते हो और बाकी यहाँ से आप देख सकते हो कस्टमाइज वगैरह वॉलपेपर का ऑप्शन इसमें आपको बहुत सारा देखने को मिल जाता है, जो आप इसको आप इजीली से इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ से आप आइकन पैक छोटी बड़ी कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर्स भी इसमें आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ से आप क्लॉक वगैरह चेंज कर सकते हो क्योंकि स्टेबल अपडेट में आपको पहली बार ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का सपोर्ट देखने को मिल रहा है, बहुत सारों में ये रिमूव कर दिया जाता है। तो ये मुझे एक अच्छी बात लगी। उसके बाद मैं आपको दिखा लेता हूँ ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में जाओगे आप यहाँ से इसको इनेबल वगैरह यहाँ से कर सकते हो। जो भी आपको करना है अप्लाई, सिंपल से आप अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करोगे, टर्न ऑन करोगे, उसके बाद मैं आपको दिखा लेता हूँ मैं। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले यहाँ पे आपका भी ऑन हो चुका होगा। ठीक है, तो आप देख सकते हो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आपका यहाँ पे ऑन हो चुका है। तो इस तरह से ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले काम करता है। लेकिन इसमें एक ये प्रॉब्लम है कि अगर आपका एमोलेड पैनल नहीं है स्क्रीन वगैरह, तो इसमें थोड़ी सी बैटरी आपकी ज़्यादा ड्रेनिंग होगी, आप इसका यूज़ करोगे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का। एमोलेड डिस्प्ले में इतना बैटरी ड्रेनिंग नहीं होता है। तो इसमें ये फीचर्स मिल जाता है और इसमें आपको कस्टम वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप नीचे देख सकते हो बहुत सारे, यहाँ से आप कस्टमाइज करके इसका भी और आप ऑनलाइन भी इसमें डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद में नेक्स्ट फीचर्स की बात करते हो डिस्प्ले की। तो डिस्प्ले में आप जाओगे डार्क मोड मिल जाता है, रीडिंग मोड, कलर कॉन्ट्रास्ट, आप यहाँ से इसका सब कुछ चेंज कर सकते हो, स्टैंडर्ड वगैरह रखना चाहते हो, जो भी आपको कस्टमाइज करना है वो इजीली यहाँ से आप कर सकते हो। उसके बाद में आप नीचे देख सकते हो कंट्रोल सेंटर नोटिफिकेशन शेड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पे आप देख सकते हो हाइड नॉच वगैरह का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है इस तरह का आपको इसमें। ठीक है, तो आप देख सकते हो कोई रेडमी सेवन प्रो या सिक्स प्रो में ये फीचर्स आ, होता तो अच्छा, मतलब उसमें काम करता है, जैसे उसमें नॉच वगैरह आती है तो उसको आप इजीली हाइड वगैरह कर सकते हो। यहाँ से आप फोर जी आइकन इनेबल कर सकते हो, शो स्पीड कनेक्शन इनेबल कर सकते हो। यहाँ से आप बैटरी इंडिकेटर वगैरह परसेंटेज वगैरह चेंज कर सकते हो। इसमें से आपको ग्राफिकल्स का इन्होंने रिमूव कर लिया गया, तो इसको आपको थ्री टाइप के इसमें देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद में आपको नेक्स्ट फीचर्स का आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पर नोटिफिकेशन, यहाँ पे वॉल्यूम वगैरह का दिखा लेता हूँ, सॉरी। तो आप यहाँ पे देख सकते हो वाइब्रेट कॉल कर सकते हो, प्रोफाइल वीडियो कॉलिंग का ऑप्शन मिल जाता है और आपको यहाँ पे एडिशनल सेटिंग भी मिल जाती है, जो आप यहाँ से सभी का जो चार्जिंग साउंड हो गया, स्क्रीन शॉट साउंड हो गया, डिलीट साउंड, स्क्रीन शॉट साउंड, सब कुछ आप यहाँ से इसका अलाउज वगैरह और इसको ऑन ऑफ यहाँ से आप इसमें इजीली से कर सकते हो। उसके बाद में आपको नीचे साउंड इफेक्ट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो आपको Xiaomi का एयरफोन वगैरह का भी इसमें आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर आपके पास Xiaomi का एयरफोन वगैरह है तो आप म्यूजिक में सारा बहुत सारे मोड आपको देखने को मिल जाते हैं, अलग अलग क्वालिटी के आप बेस वगैरह इसमें चेंज वगैरह कर सकते हो। तो इस तरह का आपको इसमें ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं।
आज नीचे ले जाऊँ मैं आपको नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर के अंदर, तो आप यहाँ पे देख सकते हो नोटिफिकेशन में आपको नोटिफिकेशन शेड का ऑप्शन भी इसमें दिया है। अगर आपको एम आई का रखना है तो आप एम आई का रख सकते हो, अगर आपको एंड्रॉइड का रखना है तो आप एंड्रॉइड का रख सकते हो। जो भी आपको पसंद है वो सिंपल से आप टैप करके इसको इनेबल कर सकते हो। उसके बाद में आपको कंट्रोल सेंटर का भी इसमें ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ओल्ड और नया, जो भी आपको चाहिए, जो भी आप इसको इनेबल वगैरह कर सकते हो, ये आपको सभी ऑप्शन में मिल जाता है। स्टेबल और यू रोम वगैरह कोई सी भी रोम हो उसमें देखने को मिल जाता है। तो स्टेटस बार का ऑप्शन इसमें दे रखा है, वापस इसमें इन्होंने इंक्लूड कर लिया इसको भी, ठीक है। उसके बाद में आपको नीचे दिखा लेता हूँ होम स्क्रीन। होम स्क्रीन की सेटिंग में आप देख सकते हो सिस्टम लॉन्चर का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको ऐप ड्रॉअर देखने को मिल जाता है, जो आप क्लासिक वगैरह ऐप ड्रॉअर इस तरह से आप इसको इनेबल वगैरह कर सकते हो। यहाँ पे आपको बैकग्राउंड का भी ऑप्शन मिलता है, जो भी आपको बैकग्राउंड वगैरह करना है इस तरह से आप कर सकते हो। लाइट ऑटो वगैरह जो भी है आप अप्लाई करोगे सीधा सिंपल सी वो अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद में आप स्क्रॉल कर सकते हो, यहाँ से आप देख सकते हो इस तरह का आपको यू आई इसमें देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको सर्च बार का ऑप्शन देखने को मिलता है, गूगल का कर सकते हो या नॉर्मल वाला आप कर सकते हो, जो भी आप करना है कर सकते हो। डबल टैप टू स्क्रीन का ऑप्शन मिल जाता है आपको। यहाँ पे लॉक स्क्रीन लेआउट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आप आइकन पैक्स को छोटी बड़ी जो भी आपको करना है इस हिसाब से आप यहाँ से कर सकते हो। उसके बाद में आपको ग्लोबल आइकन एनिमेशन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे रिसेंट आइटम का भी आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, वर्टिकल या हॉरिकल हॉरिजेंटल आप रखना चाहते हो जो भी आप कर, कर सकते हो इसमें ईजिली से आप कर सकते हो। सो मेमोरी स्टेटस का भी ऑप्शन आपको इसमें देखने को मिल जाता है, जो अच्छी बात है। उसके बाद में नीचे ले जाते हैं पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में, तो आप देख सकते हो lock screen, fingerprint, face unlock वगैरह का इसमें आपको डाटा का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप second space, always on display और प्राइवेसी प्रोटेक्शन का भी आपको इसमें ऑप्शन देखने को मिल जाता है। नीचे आप जाओगे प्राइवेसी प्रोटेक्शन आपको देखने को मिलता है, जिसमें आप ऐप्स का प्रोटेक्शन अलग ही है। इसमें प्राइवेसी मास्क लगा सकते हो, प्राइवेट स्पेस बना सकते हो आप इसमें। उसके बाद में ऐप्स लॉक कर सकते हो, हाइड ऐप्स कर सकते हो, सेकंड स्पेस कर सकते हो, डबल ऐप्स, ये सब कुछ आप इसमें से नॉर्मल यूआई कर सकते हो। और यहाँ से आप परमिशन, कौन सा ऐप्स कौन सी परमिशन ले रहा है, लोकेशन, स्पेशल परमिशन आप देख सकते हो। बहुत खतरनाक नीचे सिक्योरिटी वगैरह भी इसमें दे रखी है प्रोटेक्शन के रिगार्डिंग। तो इस तरह का आपको इसमें अगर बैटरी की बात करें, बैटरी में आप देख सकते हो पुराना ही आपको मिलता है, इसमें जो नया वाला आ रहा है हालांकि वो इसमें अभी तक नहीं दिया गया है। तो आप देख सकते हो battery saver, ultra battery saver का ऑप्शन देखने को मिलता है। आगे जाओगे टेम्परेचर मिल जाता है, टुडे चार्जिंग टाइम, यहाँ से आप मोबाइल की बैटरी स्विच ऑफ वगैरह ऑन वगैरह का भी आप यहाँ से शेड्यूल वगैरह कर सकते हो। तो ये आपको इसमें सिस्टम मिल जाते हैं। और नीचे आप जाओगे यहाँ पे देख सकते हो, मैं आपको एडिशनल सेटिंग में आपको दिखा लेता हूँ। इसमें टाइम, रीजन, लैंग्वेज वगैरह, फुल स्क्रीन डिस्प्ले का ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख जाता है, gesture shortcut, notification, quick ball और वन हैंड मोड भी आपको इसमें देखने को मिल जाता है। नीचे आपको एसेबिलिटी वगैरह के ये सब छोटे मोटे ऑप्शन आपको एडिशनल सेटिंग में इन्होंने इंक्लूड कर ले गए। यहाँ पे आपको स्क्रीन टाइम ऑन देखने को मिल जाता है, जो भी आप स्क्रीन में डाटा वगैरह यूज़ करते हो तो यहाँ पे आपको दिखा देगा। अगर आपको वीक का देखना है तो आप यहाँ पे कर लीजिए और आपको इसमें फोकस मोड का भी इसमें सपोर्ट देखने को मिल जाता है।
उसके बाद में इसके अलावा और आपको इसमें क्या कुछ देखने को मिलता है तो मैं आपको नीचे दिखा देता हूँ स्पेशल फीचर्स के अंदर जाके। Game turbo mode, video tool box, floating window, second space, M I U lab वगैरह आपको इसमें स्पेशल फीचर्स में दिया गया है। जो स्मार्ट टूल बॉक्स का ऑप्शन आता है इन्होंने अभी तक इसमें हालांकि इसमें इंस्टॉल नहीं किया। यहाँ पे आपको मी अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, नीचे आपको गूगल अकाउंट और अकाउंट प्राइवेसी ये आपको इसमें देखने को मिल जाता है। जैसे आप यहाँ पे इस तरह से करोगे आपको देख सकते हो यहाँ पे फ्लोटिंग विंडो का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो फ्लोटिंग विंडो के ऊपर टैप करोगे, यहाँ से आप फ्लोटिंग विंडो के अंदर गैलरी वगैरह आपको जो भी कुछ इसके अंदर रखना चाहते हो सिंपल से आप यहाँ से इसके अंदर कर सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पे इसको ऐड वगैरह भी कर सकते हो और कुछ ऐप्स वगैरह आपको यहाँ पे ऐड करने हैं। सिंपल से ऐप्स के ऊपर टैप करोगे यहाँ पे आपको फ्लोटिंग विंडो में ऐप्स वगैरह टैब हो जाएंगे। तो इस तरह का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है फ्लोटिंग विंडो वगैरह। एकदम स्टेबल रोम है, इसमें आपको कुछ भी प्रॉब्लम वगैरह नहीं होगी। इसकी ऐप्स ओपनिंग की बात करूँ तो काफ़ी फास्ट रिस्पॉन्स है, जैसे कि आप देख सकते हो। जैसे मैं टैब कर रहा हूँ सब कुछ फास्ट ओपन हो रहा है, जैसे कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग वगैरह हो गया, मैसेंजर वगैरह हो गया, कॉलिंग वगैरह हो गया, तो सब कुछ इसमें फास्ट वर्किंग है, कुछ भी इसमें प्रॉब्लम वगैरह नहीं है। तो इसकी कैमरा क्वालिटी की अगर मैं आपको दिखा लेता हूँ, कैमरा क्वालिटी में आपको क्या कुछ मिल जाता है तो आप यहाँ पे देख सकते हो। आपको इसमें ए आई मोड भी आपको देखने को मिल जाता है, यहाँ पे ए आई का आपको सपोर्ट देखने को मिल जाता है। जो इसकी शटर स्पीड बता देता हूँ तो सब शटर स्पीड आपको पता ही है कि स्टेबल रोम में काफ़ी स्लो होती है। तो आप देख सकते हो कैमरा क्वालिटी के रिगार्डिंग आपको इसमें कुछ भी प्रॉब्लम वगैरह नहीं होगी, क्योंकि कैमरा क्वालिटी बहुत अच्छी है, इसमें कुछ भी आपको प्रॉब्लम वगैरह नहीं होगी। उसके बाद मैं आपको दिखा लेता हूँ इसमें आपको यार वीडियो क्वालिटी कौन सी देखने को मिल जाती है, क्योंकि इतने फीचर्स दिखा लिया तो वीडियो क्वालिटी भी दिखा लेता हूँ। तो आप नीचे जाओगे, आप यहाँ पे देख सकते हो वीडियो क्वालिटी आपको फोर के थर्टी एफ का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और गैलरी में आपको इसमें जूम आउट जूम इन का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे मैं आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हो जूम आउट जूम इन यहाँ से कर सकते हो, ये फीचर्स भी आपको इसमें देखने को मिल जाता। तो यही इसमें आपको फीचर्स देखने को मिलते हैं। रोम काफ़ी अच्छी है, अगर आप इंस्टॉल करना चाहते हो तो Orange Fox Recovery आपके मोबाइल में है और bootloader unlock है तो आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो। तो हेलो गाइस, वीडियो यहाँ पर ख़त्म करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ यार एक LIKE करिए और वीडियो को SHARE करिए और चैनल को SUBSCRIBE जरूर करिए, क्योंकि इस तरह की मैं वीडियो बनाता रहता हूँ। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।